कानचिदवाना सिर्फ फैसन के लिए नहीं, बलकि इसलिए है जरूरी, आपको हम इस वीडियो में यहीं बाते बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहे हैं, कानचिदवाना भारतिय संस्कृति की एक महत्वपुर्ण परंपरा है, ये परंपरा सद् से चली आ रही है, हलाकि जहां पहले सिर्फ महिलाओं के कान छेदे जाते थे, वहीं अब उरुस भी इसमें पीछे नहीं रहे हैं, आज कल उरुसों में भी कान चिदवाने का काफी ट्रेंड है, वैसे तो फैसन के लिए ही लोग कान चिदवाते हैं, लेकिन आपको ये जान आदे भी होते हैं, जिनको हम एक एक करके गिनवार हैं, एक्यू प्रेसर एक्सपर्ट के मुताबिक कान के निजले हिस्से पर मास्टर सेंसरल एंड मास्टर सेरेबरल नाम के दो इयर लोब्स होते हैं, इस हिस्से के छिदने पर बहरापन दूर हो जाता है, कान के छिदवा तो इसे आंको की रोसनी तीज होने में मदद मिलती है durante कांज़िदने से तनाव भी कम होता है क्योंकि कांगेasında निचले हिससे पर दबाउ पड़ने से तनाव कम होता है साथ ही दिमाग की अन्य परशानियों से भी बचाव होता है gonna प्रग्यानिकों के मुताबिक कान चीदने से लकवा जैसी गंभीर बीमारी होने का खतरा काफी हद तक कम हो जाता है। कान के निचले हिसे में मौजूद पॉइंट्स हमारे मस्तिस्क से जुड़ा हुआ होता है। इस पॉइंट के चीदने पर दिमाग का विकास तेजी से होता है। साथ ही दिमाग भी तेज बनता है। इसलिए बच्चों के छोटी उम्र में ही कान चेद देने चाहिए ताकि उनके दिमाग का विकास सही तरह से हो सके। कान चीदवाने से पाचन क्रिया भी दुरूस्त रहती है। कान के जिस हिस्से को छेदा जाता है वहाँ एक पॉइंट होता है। ये पॉइंट भूक लगने को प्रेरित करता है। इसलिए इस पॉइंट को छेदने पर पाचन क्रिया सही बनी रहती है। साथी मोटापा भी कम होता है, ऐसा भी माना जाता है कि कान चेदने से सरीर के सुनने पड़े और पैरलाइसिस जैसी गंभीर बीमारी से बचाव होता है, आप अपनी राय हमें कमेंट में बताईए कि आपको ये सब जानकारी आपने क्या पहले सुनी थी और अगर सुनी थी त ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें ताकि उन लोगों को भी ऐसी जानकारी मिल सकें, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद और नोटिफिकेशन बेल को दबा दिजेगा, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे और आप ऐसे ही नलेस फुल वी देखते रहें, धन्यवाद!